स्वागत है दोस्तों आपका kirtiman future classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आठ की घात दो बटे तीन बराबर होगा। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, आठ की घात दो बटे तीन है, ठीक है। देखिए दोस्तों हम आठ को क्या लिख सकते हैं, आठ को हम लिख सकते हैं दो का क्यूब। दो का क्यूब करेंगे तो दोस्तों आठ हो जाएगा, की घात कितना हो गया दोस्तों, दो बटे तीन हो गया। आपको एक फार्मूला पता होगा दोस्तों, ए की पावर यम की पावर एन, तो इसका फार्मूला होता है ए की पावर यम गुणे एन होता है, यानी घातों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है। तो इसी प्रकार यहाँ भी करेंगे, ए की पावर यम की पावर एन है तो ए की पावर क्या हो जाएगा दोस्तों, यम गुणे एन हो जाएगा। तो यम की जगह पर तीन है और एन की जगह पर दोस्तों दो बटे तीन है, ठीक है। तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, दो का स्क्वायर, और दो का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, चार होता है, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो संख्याओं का योग चालीस है और उनका गुणनफल तीन सौ पचहत्तर है, उनके व्युत्क्रमों का योग क्या है। देखिए दोस्तों दो संख्याओं का योग चालीस है, मान लेते हैं कि पहली संख्या यक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो दो संख्याओं का योग चालीस दिया गया है और उनका गुणनफल तीन सौ पचहत्तर है। पहली संख्या यक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो दोनों का गुणनफल दिया गया है तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। यानी यक्स गुणे वाई का मान दिया गया है तीन सौ पचहत्तर। पूछा क्या जा रहा है दोस्तों, उनके व्युत्क्रमों का योग पूछा जा रहा है। पहली संख्या यक्स है तो यक्स का व्युत्क्रम यानी उल्टा क्या होगा, एक बटे यक्स होगा। दूसरी संख्या y है तो y का उल्टा क्या होगा, y का व्युत्क्रम क्या होगा, एक बटे y होगा। बोला गया है उनके व्युत्क्रमों का योग क्या होगा, यानी one upon x plus one upon y का मान पूछा गया है। देखिए दोस्तों इसको सॉल्व कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, y plus x हो जाएगा, ठीक है। y का गुणा एक में करेंगे तो y हो गया, प्लस यक्स का गुणा एक में करेंगे तो यक्स हो जाएगा, बटे नीचे यक्स गुणे वाई हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। हमें मान पता है यक्स प्लस वाई का मान हमें पता है क्या है, चालीस है, तो यक्स प्लस वाई की जगह पर चालीस रख देंगे, बटे यक्स इंटू वाई का मान क्या है दोस्तों, तीन सौ पचहत्तर दिया गया है। पाँच से इसको काटेंगे तो पाँच आठ चालीस हो जाएगा, पाँच से काटेंगे दोस्तों इसको पचहत्तर बार में, ठीक है। पाँच से काटेंगे पाँच सात पैंतीस हो जाएगा, दो बचेगा और पच्चीस हो जाएगा, पचौ पच्चीस, ठीक है। यानी यहाँ से दोस्तों आठ बटे पचहत्तर आ जाएगा, ठीक है। यानी आठ बटे पचहत्तर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन में है दोस्तों यह राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पंद्रह सौ सत्तर का स्क्वायर प्लस पंद्रह सौ इकहत्तर का स्क्वायर प्लस पंद्रह सौ बहत्तर का स्क्वायर प्लस पंद्रह सौ तिहत्तर का स्क्वायर में इकाई का अंक है। देखिए दोस्तों आसानी से सॉल्व करेंगे। पंद्रह सौ सत्तर में इकाई का अंक क्या है, जीरो है, तो जीरो का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। केवल इकाई के अंक का स्क्वायर करेंगे प्लस पंद्रह सौ इकहत्तर में इकाई का अंक एक है तो एक का स्क्वायर कर देंगे, प्लस पंद्रह सौ बहत्तर में इकाई का अंक दो है तो दो का स्क्वायर करेंगे, ठीक है दोस्तों, प्लस पंद्रह सौ तिहत्तर में इकाई का अंक तीन है तो तीन का स्क्वायर कर देंगे। देखिए दोस्तों जीरो का स्क्वायर करेंगे जीरो हो जाएगा, एक का स्क्वायर करेंगे एक हो जाएगा, प्लस दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, प्लस तीन का स्क्वायर करेंगे नौ हो जाएगा। इनको आपस में ऐड कर लेंगे तो यहाँ से पाँच हो गया, पाँच और नौ मिलकर चौदह हो जाएगा, ठीक है, यानी चौदह में इकाई का अंक क्या है दोस्तों, चार है, ठीक है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले सभी के इकाई का अंक ले लेंगे तो इकाई के अंक का स्क्वायर हो गया, यहाँ एक का स्क्वायर हो जाएगा, दो का स्क्वायर हो गया, तीन का स्क्वायर हो गया, सभी को आपस में ऐड कर देंगे तो चौदह आया, चौदह में इकाई का अंक क्या है दोस्तों, चार है। यानी दोस्तों इसको अगर पूरा आप सॉल्व करेंगे तो जो आएगा उसमें इकाई का अंक चार होगा। कौन से ऑप्शन में दिया गया है तो दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि अंडर रूट दो सौ छप्पन भागे अंडर रूट यक्स बराबर दो तो यक्स का मान होगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या दिया गया है, अंडर रूट दो सौ छप्पन बटे अंडर रूट एक्स बराबर दो दिया गया है, यक्स का मान पूछा जा रहा है। देखिए दोस्तों अंडर रूट हटाने के लिए हम दोनों तरफ का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अंडर रूट हटाने के लिए हम दोनों तरफ का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से अंडर रूट हट जाएगा तो दो सौ छप्पन बटे दोस्तों क्या हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ से दोस्तों चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। यक्स का मान निकालना है, देखिए यहाँ भाग में है, इधर जाएगा तो गुणे में हो जाएगा, चार यक्स इज इक्वल टू दो सौ छप्पन हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे, यहाँ से यक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन बटे चार हो जाएगा, चार गुणे में इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो चार से काटेंगे दोस्तों, चार छंग चौबीस हो जाएगा, पच्चीस है एक बचेगा तो सोलह हो जाएगा, चार चौक सोलह, ठीक है। यानी दोस्तों यहाँ से यक्स का मान क्या निकल कर आएगा, चौंसठ निकल कर आएगा। यही दोस्तों करेक्ट आंसर होगा और ऑप्शन नंबर बी में इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया गया है। उम्मीद करते हैं आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो। जब दोस्तों इस तरीके से दिया गया हो, इनफाइनाइट तक ना हो, सीमित हो, ठीक है दोस्तों, तब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, एकदम आसानी से सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों आप अंडर रूट को गिनेंगे तो एक अंडर रूट दो तीन चार पाँच अंडर रूट है। जितनी बार अंडर रूट होगा उतनी बार आप दो का मल्टीप्लाई करेंगे, तो अंडर रूट पाँच बार है तो दो का मल्टीप्लाई आप पाँच बार करेंगे, तो दो बार हो गया, तीन बार हो गया, चार बार हो गया और पांच बार हो गया। देखिए दोस्तों अंडर रूट जितनी बार होगा उतनी बार आप दो का मल्टीप्लाई करेंगे, तो पांच बार अंडर रूट है तो पांच बार आप दो का मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आ जाएगा, दो दूना चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ क्या आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। यहाँ देखिए दोस्तों दो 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 है, ठीक है, तो दो को लिखेंगे, दो की घात बत्तीस को लिख देंगे, ठीक है। जितनी बार अंडर रूट होगा उसका मल्टीप्लाई करने पर जो आएगा उसको घात के रूप में लिख देंगे। दोस्तों इसके ऊपर बत्तीस में से एक घटा करके इसके ऊपर लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। क्या करेंगे, बत्तीस आया, जितनी बार अंडर रूट होगा उतनी बार हम दो का मल्टीप्लाई करेंगे, जो आएगा उसको घात के रूप में लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। उसमें से एक घटा करके ऊपर लिख देंगे, यानी इकतीस बटे बत्तीस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप आसानी से समझ गए होंगे, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आठ बटे एक सौ पच्चीस की पावर माइनस चार बटे तीन को सरलीकृत कीजिए। देखिए दोस्तों एकदम सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या दिया गया है, आठ बटे एक सौ पच्चीस की घात माइनस चार बटे तीन। देखिए दोस्तों आपको हमेशा याद रखना है, अगर ए की पावर माइनस यम दिया गया है, ठीक है, ए की पावर माइनस यम दिया गया है तो इसका मतलब होता है एक बटे ए की पावर यम। हमेशा ध्यान रखेंगे एक बटे ए की पावर यम हो जाएगा। यहाँ ए की जगह पर आठ बटे एक सौ पच्चीस है और यम की जगह पर दोस्तों चार बटे तीन है, तो आप इसे क्या करेंगे, एक बटे ए की पावर यम कर देंगे, यानी एक बटे दोस्तों ए की जगह पर क्या है, आठ बटे एक सौ पच्चीस है की पावर दोस्तों क्या हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा। ऊपर माइनस है तो नीचे आएगा प्लस हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए एक बटे आठ बटे एक सौ पच्चीस की पावर चार बटे तीन है, तो देखिए अगर एक बटे है आठ बटे एक सौ पच्चीस है तो एक सौ पच्चीस बटे आठ हो जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों यहाँ से दो तरीके से बनता है, जैसे एक बटे दो बटे पाँच है, ठीक है, एक पूरे का बटे दो बटे पाँच है, तब पाँच का मल्टीप्लाई एक के साथ हो जाता है। अगर दोस्तों यही दो बटे पाँच पूरे का बटे अगर तीन हो, ठीक है, पूरे का बटे तीन हो, तब तीन का मल्टीप्लाई पाँच के साथ होता है। लेकिन यहाँ एक पूरे का बटे है, जब पूरे का बटे होता है तो नीचे वाला का ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है, यानी दोस्तों 125 हो जाएगा। 125 में एक का मल्टीप्लाई करेंगे तो 125 हो जाएगा, बटे दोस्तों आठ हो जाएगा, और पावर को सेम टू सेम वैसे का वैसा लिख देंगे, यानी दोस्तों चार बटे तीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए दोस्तों 125 को हम क्या लिख सकते हैं, 125 को हम 5 का क्यूब लिख सकते हैं, 5 का क्यूब 125 हो जाएगा, ठीक है, 5 का क्यूब 125 हो जाएगा, बटे आठ को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दो का क्यूब लिख सकते हैं, ठीक है, दो का क्यूब लिख सकते हैं। तो दोनों को एक ही साथ में हम क्यूब लिख देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और पूरे की पावर क्या है दोस्तों, पूरे की पावर चार बटे तीन है, ठीक है, पूरे की पावर क्या है, चार बटे तीन है, पूरे की पावर क्या है दोस्तों, पूरे की पावर चार बटे तीन है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों घातों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, ए की पावर यम की पावर एन, यानी घातों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यानी दोस्तों यहाँ से क्या निकल कर आएगा, पाँच बटे दो का पावर फोर है, तो पाँच की पावर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, पचौ पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस हो जाएगा। पाँच की पावर फोर क्या हो जाएगा, छः सौ पच्चीस हो जाएगा, बटे दो की पावर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सोलह हो जाएगा, ठीक है। दो की पावर फोर क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। यानी दोस्तों यहाँ से छः सौ पच्चीस बटे सोलह इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप एकदम आसानी से सभी क्वेश्चनों को समझ गए होंगे। दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या इस प्रकार मिक्स्ड क्वेश्चन की सीरीज को आगे हम कंटिन्यू रखें या ना रखें, इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।